अब बात करते हैं धनु राशि पर। राशि से एट्थ हाउस में आया हुआ सूर्य आपको 17 जुलाई से लगा करके 17 अगस्त तक हेल्थ प्रॉब्लम कर सकता है, आपको कोई न कोई प्रॉब्लम में फंसा सकता है, गवर्नमेंट की प्रॉब्लम से संबंधित, चाहे वो कोई नोटिस हो, चाहे वो कोई वारंट हो या चाहे अरेस्ट हो, ऐसी सिचुएशन आ सकती है क्योंकि सूर्य एट्थ हाउस में बैठ करके सेकंड हाउस को देखेगा। सेकंड हाउस का अर्थ है आपकी स्मरण शक्ति, आपका मेंटल स्ट्रेंथ। सूर्य वहाँ पर देख करके उसको उद्वेलित करेगा। बहुत ज़्यादा गुस्सा, बहुत ज़्यादा आवेश और क्रोध के कारण आप अपना अहित कर सकते हैं। कोई न कोई लापरवाही से किया हुआ कार्य आपको एक्सटेंड में तब्दील कर सकता है, नुकसान दे सकता है। एट्थ हाउस अर्थात एबनॉर्मल पार्ट का भी है, तो ऐसी सिचुएशन में सूर्य जिस चीज़ का कारक है वो प्रॉब्लम कर सकता है, ब्लड प्रेशर को हाई कर सकता है, पाइल्स की प्रॉब्लम दे सकता है। यह सब कुछ राशि से एट्थ हाउस में आए हुए सूर्य के कारण संभव है, इसलिए आपने हेल्थ पर ध्यान देना है। तो साथ ही साथ अपने आप को बहुत कूल रखना है, बहुत नियंत्रित रखना है और यदि हो सके तो एक तांबे का जो राइट हैंड में कड़ा है वो पहनना है। और हमेशा सूर्य का उपाय कब कर सकते हैं? लोग पूछते हैं कि कौन से दिन मैं अगर सूर्य का रत्न पहनना है तो कौन से दिन पहनूं? तो आप देखिए सूर्य जिस वार का कारक है अर्थात रविवार, तो रविवार को पहला घंटा जो आएगा सूर्य उदय होने से लगा करके एक घंटे तक आप सूर्य का रत्न पहन सकते हैं, सूर्य को उपाय कर सकते हैं, सूर्य को अर्घ दे सकते हैं। और सूर्य का उपाय क्या है? ओम घृणी सूर्याय नमः, बहुत छोटा सा मंत्र है जो आप जाप कर सकते हैं। सूर्य को अर्घ दे सकते हैं, तांबे का पात्र लीजिए, तांबे का लोटा लीजिए, पानी डाल दीजिए, कुमकुम डालिए, थोड़ा सा थोड़ा सा गुड़ या चीनी डाल दीजिए। लाल पुष्प यदि मिल जाता है आसपास तो बहुत अच्छा है, गुलाब का पुष्प हो, और नहीं तो गुड़हल का पुष्प मिल जाए तो सर्वश्रेष्ठ है, क्योंकि सूर्य के लिए गुड़हल का पुष्प ही माना गया है। सूर्य का कारक बोल दीजिए, सूर्य का पुष्प बोल दीजिए, तो वो डाल करके आपने सूर्य का मंत्र जाप करते हुए या फिर ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् अर्थात गायत्री मंत्र बोलते हुए सूर्य को अर्घ दे सकते हैं। जुर्माना मुकदमा इस महीने में होना संभव है, इसलिए आपने उससे बचने के लिए ट्राई करनी है। सबसे पहले ऐसा परिस्थिति यदि कोई आ भी जाए तो माफ़ी मांग करके अपने आप को छोटा समझ के निकल लेने में ही भलाई है। ईगो प्रॉब्लम में गुस्से में आकर के सिर्फ अपना अहित कर सकते हैं, नुकसान कर सकते हैं, रोगों से परेशान हो सकते हैं, व्यर्थ के लड़ाई झगड़ों से परेशान हो सकते हैं, और उससे भी बड़ी बात कि व्यर्थ के पैसे का नुकसान आपका हो सकता है। अब या यदि आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, आप कमोडिटी में, शेयर में इन्वेस्टमेंट रेगुलर करते हैं, तो इस एक महीने में आपको टाल देना चाहिए, बहुत ज़्यादा सावधान रहना चाहिए, नहीं तो बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है, व्यर्थ के पैसे खर्च होने का योग है। और जब, जो कि मैंने पहले ही बताया, जुर्माना, मुकदमा, गिरफ्तारी हो सकती है, तो ऐसी सिचुएशन में भी जो आपको लॉयर करना पड़ेगा, वकील करना पड़ेगा, तो उसमें भी आपका पैसा खर्च हो सकता है। संभावनाएं हैं तो संभावनाओं को टालना आपकी जिम्मेदारी है। हो सकता है, मैंने ये बोला है, हो सकता है, ऐसी संभावना है, इसलिए हो सकता है को आपने बनाना नहीं है, हो सकता है को आपने पूर्ण नहीं करना है, उससे बचने की कोशिश करनी है, इतना जरूर ध्यान रखिए। अब बात करते हैं अगली राशि मकर राशि। आइए बात करते हैं मकर राशि की। मकर राशि के व्यक्तियों को राशि से सेवंथ हाउस में 17 जुलाई से 17 अगस्त तक सूर्य का प्रवेश होगा और इस राशि से सेवन सूर्य के कारण आपको अपने दाम्पत्य सुख में समस्याएं आएंगी, जीवन साथी बीमार हो सकता है या जीवन साथी से कुछ न कुछ समस्याएं आकर के मन मुटाव वाली परिस्थितियां, रूखापन आपको देखना पड़ सकता है। संतान से भी इसी समय में परेशानी आएंगी, संतान से भी मनमुटाव हो सकता है या संतान के ऊपर पैसा खर्च हो सकता है, उसकी बीमारी के ऊपर, एजुकेशन पर, एजुकेशन पर पैसा खर्च करना आपका पॉजिटिव है, लेकिन यहाँ पे व्यर्थ पैसा खर्च होने का योग है। व्यर्थ का अर्थ यहाँ पर है कि जिसकी कोई ज़रूरत नहीं है, मान लो उसने एडमिशन कहीं और लेना था लेकिन उसने ट्राई की एक दो जगह और, और फिर उसके बाद में उसने भी मना कर दिया कि नहीं यहाँ पर नहीं लेना, मुझे तो कहीं और ट्राई करनी है, तो उस सिचुएशन को व्यर्थ का पैसा बर्बाद होना बोल सकते हैं। ऐसे स्थिति में आपने उस चीज़ का निर्णय लेना है, आपने संतान को सही रास्ता दिखाना है, सही मार्ग दिखाने की ज़रूरत है। दाम्पत्य जीवन में वैमनस्यता आ सकती है, तो संतान की बीमारी को लेकर के परेशानियां हो सकती है, ये आपने ध्यान रखना है। तो साथ ही साथ जो आपका कार्य व्यवसाय है, जो आपका बिजनेस है, उसमें भी प्रॉब्लम आ सकती है, गवर्नमेंट सेक्टर से भी प्रॉब्लम आ सकती है। इसलिए अपने हिसाब किताब के कागज़, चाहे वो सेल टैक्स हो, चाहे वो जीएसटी हो, चाहे वो वैट हो, और चाहे वो और कोई इनकम टैक्स से रिलेटेड हो या एक्साइज से रिलेटेड हो, जो भी कागज़ पत्र है जिसको लीगल डॉक्यूमेंट्स बोलते हैं, वो आपने सब सही रखने हैं और एक बार मेरे कहने से चेक कर दीजिएगा। हो सकता है कोई लाइसेंस की डेट चली गई हो, हो सकता है कोई इंश्योरेंस की डेट चली गई हो, आपने कुछ भरना हो पैसा मंथली या ईयरली, हो सकता है उसकी डेट चली गई हो, तो पेनल्टी ना लगे उसके लिए समय पर एक बार कागज़ चेक कर लीजिएगा ताकि कोई समस्या बहुत बड़ी ना हो पाए। सूर्य लग्न को देखता है, अर्थात हेडेक होना तय है। तय का मतलब संभावनाएं बहुत ज़्यादा बलवान है, इसलिए आपने ज़रूरत से ज़्यादा केयर करनी है। और ऐसे ही समय में अपमान अपयश का खतरा भी है, इसलिए कोई भी गलत कार्य करने से, गलत बात बोलने से आपको बचने की ज़रूरत है। सूर्य के उपाय आपको करने चाहिए, ऐसी मैं सलाह दे रहा हूँ।
आइए कुंभ राशि का विश्लेषण करें तो राशि से सिक्स्थ हाउस में आया हुआ सूर्य आपको हर कार्य में सफलता देगा, शत्रुओं पर विजय देगा, तो साथ ही साथ गवर्नमेंट सेक्टर से भी आपको सपोर्ट मिलेगा, आपको सहायता मिलेगी और जो आपकी समस्याएँ चल रही थी उसमें भी निकलने का मार्ग वो बताएँगे। अर्थात हर ढंग से जो भी उच्च अधिकारी हैं, जो भी केस से रिलेटेड समस्याएँ हैं, वो भी आपकी सुलझने की मार्ग पर है, सुलझने के रास्ते पर होंगी और ये एक माह आपको काफ़ी फाइनेंशियल गेन भी होने वाला है। अर्थात थर्ड हाउस, सिक्स्थ हाउस और इलेवेंथ हाउस आपकी राशि से जब जब भी सूर्य आएँगे तब तब आपको गेन देंगे, एप्रिसिएशन देंगे, आपको आगे बढ़ाएँगे, अर्थात आपको स्पीड देंगे जो भी आप कार्य कर रहे हैं। तो ऐसे ही समय में शत्रुओं पर विजय के साथ साथ रोगों पर भी विजय प्राप्त होती है, क्योंकि सूर्य जिस भाव में बैठेगा उस भाव के सुख को हानि करेगा, क्योंकि सूर्य के अंदर क्या है, सूर्य के अंदर अग्नि है। तो सिक्स्थ हाउस है रोग का, कर्ज का, कंपटीशन का, शत्रुओं का, सूर्य वहाँ जाकर के उस चीज़ को जलाएगा। तो ये तो आपके लिए बहुत अच्छा है कि आपके रोग जल जाए, शत्रु जल जाए, आपको आपसे द्वेष करने वाले वो जल जाए, आपसे क्लेश करने वाले जो भी हैं वो सिचुएशन आपके आप जीवन में नहीं आए, ये सब कुछ आपके लिए अच्छा है और यही सब कुछ इस माह में घटित होने वाला है। तो जो जो भी उच्च अधिकारी हैं, यदि आप जॉब करते हैं तो मैं आपको बोलूँगा कि जो जो आपके उच्च अधिकारी हैं वो आपका सपोर्ट करेंगे, आपके खुद के कॉन्फिडेंस में वृद्धि होगी, आपके खुद के पर्सनल इन्फ्लुएंस में उसमें वृद्धि होगी और आपका खुद का गुडविल स्ट्रेंथ, आपका नाम, यह सब बढ़ेगा। तो सब मिला करके शरीर और मन दोनों स्वस्थ रहने के साथ साथ बहुत अच्छी success मिलने वाली है और यात्राएँ जो भी होगी वो भी आपकी बहुत फ्रूटफुल होगी, अर्थात आपको यश देने वाली, लाभ देने वाली होंगी। तो सब मिला करके ये जो समय है राशि से सिक्स्थ आया हुआ सूर्य 17 जुलाई से 17 अगस्त तक आपको बहुत कुछ बेनिफिट देगा, बहुत कुछ success देगा और आपको जो भी परिस्थितियाँ पहले आपने खराब समय देखा है उसमें से निकलने का मार्ग भी देगा। इसलिए सब मिला करके यह समय कार्य सिद्धि का है, सुख प्राप्ति का है। इसलिए आप इस समय का सबसे ज़्यादा या ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाने के लिए प्रयास करें। मान लो कोई बैकलॉग है तो बैकलॉग की समस्याओं को इस समय अच्छा है तो उसमें निकलने का प्रयास कर सकते हैं। लोगों से मिल लीजिए, जो भी आपका केस है, जो भी आपकी प्रॉब्लम्स है, उसके लिए ज़रूर जिन लोगों से मिलने की है उन लोगों से इस समय मिलना आपके लिए बहुत शुभ है, आपके लिए बहुत हितकर है। आइए बात करते हैं मीन राशि की। इस राशि फल के क्रम में अंतिम राशि मीन राशि। राशि से फिफ्थ हाउस में आया हुआ सूर्य सबसे बड़ी चीज़ के मति भ्रम करता है, कंफ्यूजन देता है। फिफ्थ हाउस बुद्धि का भी है, एप्लीकेशन का भी है, संतान का भी है। तो ऐसे ही समय में अर्थात 17 जुलाई से 17 अगस्त के बीच में जो मीन राशि के जातक हैं उनको स्वयं भी रोग हो सकते हैं, पेट से संबंधित रोग, फेफड़ों से संबंधित रोग परेशान करेंगे, तो संतान को भी रोग से संबंधित समस्याएँ हो सकती है, परेशानियाँ हो सकती है।
जो टेंथ हाउस है, टेंथ हाउस है आपके उच्च अधिकारियों का, आपके बिजनेस का, आपके जॉब का, जो भी आप काम करते हैं, जिससे भी आपकी ज़िंदगी चलती है, आजीविका चलती है, आप रुपया पैसा कमाते हैं, वहाँ से षडाष्टक की स्थिति में इस समय सूर्य है। तो ये क्या करेगा, जो भी उच्च अधिकारी हैं उनसे वैमनस्यता देगा, अर्थात उनसे वैचारिक मतभेद होंगे, आपकी जो पटरी है उनसे नहीं बैठ पाएगी और वो आप पर दोषारोपण करेंगे, वो आप पर आरोप प्रत्यारोप लगा करके आपको टारगेट बनाएंगे। तो आपको टारगेट नहीं बनना है, इसके लिए आपने सूर्य के उपाय करने हैं तथा साथ ही साथ आपने अपनी जो कमजोरियां हैं उनको छुपाना भी सीखना है। शारीरिक और मानसिक स्ट्रेंथ में कमी आ सकती है, तो साथ ही साथ जो भी आपका जॉब है वहाँ पे एनवायरनमेंट भी ठीक नहीं रहने से मानसिक परेशानी आना तय है। इसलिए आपने बहुत ज़्यादा सेफ साइड में रहना है, आपने बहुत ज़्यादा अपनी कमजोरियाँ, अपनी गलतियों से सबक सीखना है, क्योंकि यह जो स्थितियाँ हैं, यह जो परिस्थितियाँ हैं वो बार बार आती है। एक साल में मतलब एक वर्ष में सूर्य 12 स्थान परिवर्तित कर लेता है। तो 12 में से मैंने आपको जैसे बतलाया मेष से लगा करके मीन तक बहुत सी जगह पे सूर्य बहुत आपको नेगेटिव प्रभाव दे रहा है, तो बहुत जगह सूर्य बहुत पॉजिटिव है। तो नेगेटिव और पॉजिटिव तो दोनों ही आपके जीवन में आएंगे ही आएंगे। ऐसी स्थिति में आपने बहुत ज़्यादा सावधान रहना है। तब क्या होगा, मेंटल एप्लीकेशन को स्ट्रॉन्ग करना है, अर्थात भ्रम की स्थिति को नियंत्रित करने के लिए आपने लिख करके रखना स्टार्ट करना है, क्योंकि लिखा हुआ आप कभी भूल नहीं सकते। जो लिख करके फॉलोअप करेंगे उससे आपकी समस्याएं दूर होगी। जो रोग है उसके लिए आपने योग का सहारा लेना है, सूर्य के उपाय करके उस चीज़ से बचने की कोशिश करनी है, और साथ ही साथ यात्राएं जो है वो यात्राओं में नुकसान हो सकता है, यात्राओं में समस्याएं आ सकती है, इसलिए जो बहुत ज़रूरी यात्राएं उनको करिए और जो ज़रूरी नहीं है उनको टाल दीजिए, आगे लेकर के चले जाइए, तो वहाँ पर और ज़्यादा बेटर समय है, क्योंकि परिस्थितियाँ एक सी नहीं रह एक सी नहीं रहती है, समय भी बदलता है, ग्रह नक्षत्र भी बदलते हैं, सब कुछ बदलने से जी सब कुछ बदलने से आज जो खराब है कल वो अच्छा हो सकता है, और आज जो अच्छा देख रहे हैं वो कल कोई ना कोई प्रॉब्लम में आ सकते हैं। इसलिए हमेशा मेंटल प्रिपेयर करके रखिए, हमेशा एक रास्ते के साथ साथ में एक सब लाइन जरूर सोच करके रखिए कि इसमें कोई प्रॉब्लम आ गई तो मुझे क्या करना है। तो ऐसे व्यक्ति हमेशा कोई भी अनहोनी होने पर ज़्यादा निराश नहीं होते, डिप्रेस नहीं होते, क्योंकि उन्होंने सोच के रखा है कि ऐसी सिचुएशन उन्हें क्या करना है। तो यह था सूर्य से संबंधित राशिफल। प्रत्येक राशि को क्या अच्छा या क्या बुरा मिलने वाला है 17 जुलाई से 17 अगस्त तक सूर्य के कर्क राशि में रहने से प्रतिफल क्या मिलेगा, यह मैंने आपको बताया। जिन जिन राशि वाले व्यक्तियों को मैंने नेगेटिव बताया है वो व्यक्ति सूर्य से संबंधित उपाय कर सकते हैं। अर्थात हर रविवार को सूर्य उदय होता है वहां से एक घंटे के भीतर आप गेहूं, गुड़ या तांबे का दान कर सकते हैं। कोई भी मंदिर में तांबे के बर्तन भेंट कर सकते हैं। भगवान को दान हमारी हम दे नहीं सकते, हम इतने बलवान भी नहीं है कि भगवान को दान दे पाए, उनको हम भेंट ही कर सकते हैं। उनकी कृपा के लिए हम जो भी मंदिर में पूजा के बर्तन हैं वो दे सकते हैं। जो भी मंदिर में प्रसाद वितरण होता है उसमें हम सहभागी बन सकते हैं। जो भी नीडी पर्सन है उनको हम खाना दे सकते हैं, अर्थात गेहूं दे दिए, गुड़ दे दिए आपने, और कुछ भी जो खाने की सामग्री है वो आप दे सकते हैं। सूर्य के मंत्र जाप के लिए ओम घृणी सूर्याय नमः वो कर सकते हैं, या छोटा सा मंत्र है ओम राम रीम रोम स सूर्याय नमः, इस मंत्र का जाप कर सकते हैं। सूर्य चालीसा का पाठ कर सकते हैं, यह हो सकता है। तो जो कुछ भी उपाय आपसे हो सकता है वो करने का प्रयास कीजिए। मेरा ये उद्देश्य है कि आपको पंडित बनाना नहीं है, आपको ज्योतिष बनाना भी मेरा उद्देश्य नहीं है, लेकिन आपकी ज़िंदगी अच्छी हो ये उद्देश्य मेरा ज़रूर है कि ज्योतिष के माध्यम से यदि भला हो सकता है, क्योंकि हमारे ऋषि महर्षि इतने विद्वान थे कि इतना कुछ हमारे लिए छोड़ के गए ज़िंदगी को अच्छा करने के लिए, और हमें सिर्फ उसको अपनाना ही है। तो ऐसा अपना करके हमारी ज़िंदगी ठीक हो सकती है। आपकी ज़िंदगी ठीक होने का अर्थ है आपका पूरा परिवार ठीक होना, क्योंकि वो आपके ऊपर आधारित है, आपके ऊपर आश्रित है। तो आपका success होना, आपका सफल होना सिर्फ आपका ही दायित्व नहीं है, आपके ऊपर उन लोगों की खुशियों का भी उतना ही दायित्व है। इसलिए कर्म करते रहिए, सदकर्म करते रहिए, आध्यात्मिक बने रहिए, और साथ ही साथ इस समाज को आप क्या दे सकते हैं, अच्छा क्या दे सकते हैं, जितना कर सकते हैं उतना भला करने का प्रयास कीजिए, क्योंकि भलाई करेंगे, कर भला तो हो भला, ये एक सिद्धांत है। इसको अपना करके देख लीजिए, आपकी ज़िंदगी बहुत कुछ अच्छी हो सकती है, क्योंकि यदि आपने किसी का भला किया तो आपका भला जरूर होगा। स्वस्थ रहिए, प्रसन्न रहिए, अपना ख्याल रखिए, अपने बच्चों का ख्याल रखिए। नमस्कार।